Hello friends, welcome back to our channel. So guys, जो आज की वीडियो होगी काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। इसके अंदर मैं अपनी होल्डिंग कि मैं कौन कौन से कॉइन होल्ड कर रहा हूं और क्या मेरे वो प्राइस प्राइस टारगेट होंगे जहां मैं इन कॉइन्स को सेल आउट करूंगा और इस मार्केट से वे आउट कर जाऊंगा, उसी के बारे में ये सारी की सारी वीडियो क्रिएट कर रहा हूं। So guys, not a financial advice, जो भी इन्वेस्टमेंट है वो आपकी है, आपके राइट्स हैं, आपने क्या करना क्या नहीं करना। किसी के कहने के ऊपर कोई भी डिसीज़न मत लीजिएगा। ये सिर्फ एक हर एक बंदे की अपनी अपनी प्रेडिक्शन होती है, मे बी वो सक्सीड कर सकती है और नहीं भी कर सकती है। सो, जो आज का टॉपिक है वो स्टार्ट करते हैं। मैं BITCOIN को इंक्लूड नहीं करूंगा, मैं ETHEREUM से बात करूंगा। सबसे पहले जो हमारा कॉइन है वो ETHEREUM है। ETHEREUM का अभी आप करंट प्राइस देख सकते हैं टू हंड्रेड थर्टी सिक्स डॉलर है और आज डेट वन जून टू थाउजेंड ट्वेंटी है, यानी फर्स्ट जून टू 2020 है। और इसके अंदर आप देख सकते हैं ETHEREUM का करंट प्राइस 236 डॉलर है। जो मेरे इसके टारगेट्स होंगे बुल मार्केट के लिए, मैं उसको पार्ट्स के अंदर डिवाइड करूंगा। पहले जो मेरा फर्स्ट पार्ट होगा उसके अंदर मैं 40% अपनी सप्लाई थाउजेंड डॉलर के ऊपर सेल आउट कर दूंगा, यानी जो ETHEREUM की मेरी 40% सप्लाई होगी उसको मैं फोर हंड्रेड थाउजेंड डॉलर के ऊपर सेल आउट कर दूंगा। देखिए आप देख सकते हैं जो पैरा, पिछला पैराबोलिक मूवमेंट आया था, आप देख सकते हैं एक डॉलर से ये कॉइन हिट हुआ था वन थाउजेंड फोर हंड्रेड डॉलर के ऊपर। सो मुझे तो उम्मीद है कि ये अपना ऑल टाइम हाई बहुत ही जल्दी ब्रेक कर देगा और वहाँ पर मैं अपनी 40% सप्लाई को सेल आउट कर दूंगा। और जो नेक्स्ट टारगेट होगा मेरा ETHEREUM को सेल आउट करने का, वो ऑलमोस्ट फोर थाउजेंड डॉलर के ऊपर मेरा सेकंड टारगेट होगा कि मैं ETHEREUM को फोर थाउजेंड डॉलर के ऊपर सेल आउट करूंगा, जो अपनी रिमेनिंग सप्लाई होगी, यानी सिक्सटी परसेंट जो मेरी रिमेनिंग सप्लाई होगी उसको मैं फोर थाउजेंड डॉलर के ऊपर सेल आउट कर दूंगा। दो टारगेट मैंने अपने बनाए हुए हैं, अपने दो विज़न बनाए हुए हैं ETHEREUM कॉइन को सेल आउट करने को। जो पहला मेरा विज़न है वो थाउजेंड डॉलर के ऊपर सेल आउट है फोर्टी परसेंट। सेकेंड विज़न मेरा फोर थाउजेंड डॉलर के ऊपर है, जिसके अंदर मेरी सिक्सटी परसेंट सप्लाई आई, आएगी और मैं ETHEREUM से वे आउट हो जाऊंगा। सो, इसी प्रकार गाइस जो हमारा नेक्स्ट कॉइन है वो एक्स आर पी कॉइन है। देखिए अभी एक्स आर पी कॉइन का प्राइस बहुत ही चीप है, मैं फिर से बोल रहा हूँ आपको ट्वेंटी सेंट के ऊपर एक्स आर पी का कॉइन आज ट्रेड कर रहा है। जो इसके टारगेट्स होंगे मेरे, जो पहला टारगेट मेरा है वो एक डॉलर के ऊपर मैं अपनी 50% सप्लाई एक्स आर पी कॉइन की सेल आउट कर दूंगा। जी हाँ, 50% में सप्लाई अपनी एक डॉलर के आसपास, यानी एक डॉलर के आसपास का मतलब ये है कि वो 90 सेंट भी हो सकता है और 95 सेंट भी हो सकता है, यानी कि आप एक डॉलर उसको कंसीडर कर सकते हैं कि एक डॉलर के ऊपर मैं अपनी एक्स आर पी कॉइन की 50% सप्लाई को सेल आउट कर दूंगा और जो रेस्ट ऑफ 50% सप्लाई होगी वो इसके ऑल टाइम हाई, आप देख सकते हैं जो इसका ऑल टाइम हाई था ऑलमोस्ट थ्री डॉलर के आसपास इसका ऑल टाइम हाई था। तो जो मेरी रिमेनिंग सप्लाई होगी मैं तीन डॉलर के ऊपर रिमेनिंग सप्लाई भी सेल आउट कर दूंगा और एक्स आर पी कॉइन को बाय या वे आउट कर कर जाऊंगा, यानी कि इस कॉइन के ऊपर मैं कभी भी फिर से एंट्री नहीं लूँगा। सो, उसी प्रकार जो हमारा नेक्स्ट कॉइन है, नेक्स्ट कॉइन हमारा BITCOIN कैश है। अभी आप इसका करंट प्राइस देख सकते हैं BITCOIN कैश का 242 डॉलर BITCOIN कैश का प्राइस अभी है, जो करंट प्राइस है। सो, इसके अंदर आप देख सकते हैं जो इनका ऑल टाइम हाई था BITCOIN कैश का ऑलमोस्ट 4000 डॉलर के आसपास इसका ऑल टाइम हाई है और अभी आप देख सकते हैं ये एक हिसाब से अपने बॉटम के ऊपर ही चल रहा है। सो, इसके अंदर क्या मैं करूँगा, मेरी क्या इसके अंदर प्लानिंग होगी, मेरे अंदर यही प्लानिंग होगी जब भी ये कॉइन अपने 2000 डॉलर को रीच करेगा वहाँ पर मैं अपनी 50% सप्लाई 2000 डॉलर के ऊपर मैं सेल आउट कर दूंगा और रिमेनिंग 50% जो सप्लाई होगी उसको मैं 4000 डॉलर के ऊपर BITCOIN कैश को सेल आउट करूंगा इन नेक्स्ट पैराबोलिक मूवमेंट, या आप उसको बोलते हैं तो बुल साइकिल जब वो स्टार्ट होगा। ये मेरे अपनी रिसर्च है गाइस, प्लीज़ इसे आप फॉलो मत कीजिएगा, जस्ट मैं अपनी नॉलेज शेयर कर रहा हूँ अपने साथ, जो मेरे फंडामेंटल्स है वो अलग हैं, आपके अलग हो सकते हैं। सो, इसी प्रकार गाइस जो हमारा जो नेक्स्ट कॉइन होगा, नेक्स्ट कॉइन हमारा लाइट कॉइन है। लाइट कॉइन का करंट प्राइस आप देख सकते हैं 45 डॉलर है, हाल्विंग इसकी हो चुकी है पिछले साल की, आपको पता ही है। सो, इसके जो टारगेट्स होंगे, जो इसकी जो मेरी 50% सप्लाई होगी almost all time high, all time high कितने का था, I think all time high इसका 330 या 320 डॉलर के आसपास इसका ऑल टाइम हाई था। तो मैं डेफिनेटली 50% अपनी सप्लाई 300 डॉलर प्लस के ऊपर अपनी 50% सप्लाई लाइट कॉइन की सेल आउट कर दूंगा और जो रिमेनिंग 50% सप्लाई होगी वो 700 डॉलर के आसपास मैं सारी की सारी अपनी सप्लाई को सेल आउट कर दूंगा। दो ही इसके अंदर मैंने अपने पैटर्न्स बनाए हैं, एक पहला पैटर्न मेरा 300 डॉलर प्लस है और सेकंड पैटर्न मेरा 700 प्लस डॉलर है, यानी कि 50-50% को मैंने पार्ट्स के अंदर डिवाइड कर दिया है, जो बुल साइकिल की बात कर रहा हूँ, ना कि डे ट्रेड की बात कर रहा हूँ अभी। सो गाइस जो मेरा नेक्स्ट फेवरेट कॉइन है, नेक्स्ट मेरा फेवरेट कॉइन है ईओस है। अभी आप देख सकते हैं ईओस का करंट प्राइस 2.68 डॉलर है और इसका ऑल टाइम हाई लगा हुआ है, आपको पता होगा इसका ऑल टाइम हाई 21 डॉलर लगा हुआ है 2018 के अंदर, आई थिंक सो अप्रैल महीने के अंदर। सो, आपको पता है ये सबसे बड़ा आईसीओ हुआ था और सबसे लंबा आईसीओ भी ये चला था। तो इसके जो टारगेट्स हैं, जो डेफिनेटली जो मेरी 30% सप्लाई होगी, देखिए मैंने इसको बहुत चीप के ऊपर बाई किया हुआ है, मैंने इसको ऑलमोस्ट 2.50 यूएसडीटी के ऊपर मैंने बाई किया हुआ और मैं इसे स्ट्रॉन्गली होल्ड कर रहा हूँ। जो मेरा फर्स्ट टारगेट है इसके अंदर जो इनिशियल अमाउंट अपनी निकालने का वो मैं निकालूंगा इसके ऑल टाइम हाई के ऊपर। जब भी ये कॉइन अपने 20 डॉलर के आसपास चला जाता है तो मैं 50% अपनी ईओस की सप्लाई सेल आउट करूँ कर दूंगा और रेस्ट ऑफ जो रिमेनिंग सप्लाई होगी उसको, उसको मैं बुल मार्केट के लिए छोड़ दूंगा और उसका वो टारगेट होगा मेरा 50 प्लस डॉलर, यानी 50 प्लस डॉलर जो ईओस जब भी वो रीच कर जाएगा प्राइस, तो मैं डेफिनेटली जो अपनी रिमेनिंग सप्लाई होगी उसको मैं सेल आउट कर दूंगा। सो, उसके बाद जो मेरा नेक्स्ट कॉइन है, मेरा नेक्स्ट कॉइन गाइस Cardano है। मैंने आपको बार बार बोला इस कॉइन को जरूर डेफिनेटली आप बाय कीजिएगा। अभी देखिए ट्वेंटी नाइन्थ को इसके अंदर शैली इंप्लीमेंट होने जा रही है, उसके बाद स्टेकिंग है। मैंने कब से बोल रहा हूँ, तीन सेंट से मैंने वीडियो क्रिएट कर रहा हूँ, इसको बाय कर लो बाय कर लो, आपने किया नहीं किया I don't know. कल ये 85 सेंट तक होकर आया हुआ है ये कॉइन है। सो बहुत ही अच्छा कॉइन है, काफ़ी बिलीवर हैं इस कॉइन के अंदर लोग। सो, इसका जो टारगेट अभी आप देख सकते हैं, देखिए बिना कोई इम्प्लीमेशन के ये कॉइन 1.30 डॉलर तक चला गया था, यानी कि एक शिट कॉइन था उस समय, ना ही इसके अंदर कोई इम्प्लीमेशन थी। अभी अभी आप देख सकते हैं कि इसके अंदर शैली भी आने वाली है, जस्ट आ ही चुकी है ऐसा बोल सकते हैं, और स्टेकिंग भी आ ही चुकी है। सो, इन चीज़ों के इम्प्लीमेशन के बाद मैं डेफिनेटली देख रहा हूँ कि इसके अंदर बहुत ही बड़ी पोटेंशियल है इस कॉइन के अंदर, और मैं ईजिली ईजिली बोल सकता हूँ कि आप एक डॉलर तो डेफिनेटली ही देख सकते ही हैं। और उसके बाद जो नेक्स्ट मेरे टारगेट्स होंगे वो तीन डॉलर के ऊपर है। जो मेरा फर्स्ट टारगेट है फिफ्टी परसेंट अपनी सप्लाई को सेल आउट करना, वो एक डॉलर के ऊपर मैं अपनी fifty percent supply sell out कर दूंगा, और रेस्ट ऑफ रिमेनिंग मेरी सप्लाई होगी वो मैं तीन डॉलर के ऊपर सेल आउट कर दूंगा और इस कॉइन से वे आउट कर जाऊंगा। उसी प्रकार जो हमारा लास्ट कॉइन है मेरा वो binance coin है। देखिए इसकी मेरे पास कोई ख़ास क्वांटिटी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। मेरे पास सिर्फ दस कॉइन है binance coin के। मैं इसके ऊपर इतना बुलिश नहीं हूँ क्योंकि ये बाइनेंस का नेटिव कॉइन है। अगर आपके पास है तो आप रख सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। और इसका जो टारगेट एक ही मेरा टारगेट, जब भी ये हंड्रेड प्लस डॉलर चला जाएगा ये बाइनेंस का कॉइन, तो डेफिनेटली मैं अपने सारे के सारे कॉइन सेल आउट कर दूंगा। सो गाइज ये जितने कॉइन थे मैंने अभी आपको बता दिए। इन कॉइन्स को मैं लॉन्ग टर्म होल्ड के लिए होल्ड के लिए रखा हुआ है मैंने इन सभी कॉइन्स को। ये सारे पुराने कॉइन है, पुराने प्रोजेक्ट्स हैं, इसलिए रखा हुआ है। और एक वीडियो मैं और बनाऊंगा आपके लिए जो न्यू प्रोजेक्ट्स होंगे वो कौन-कौन से ऐसे कॉइन है, बहुत ही छोटी क्वांटिटी के अंदर मैंने वो कॉइन्स होल्ड किए हुए हैं और मैं आपको बताऊंगा उन कॉइन्स के बारे में। सो, अगर गाइस ये वीडियो आपको पसंद आई होगी सो प्लीज़ गाइस आप लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और thank you for watching video. अगर आपका भी कॉइन इस लिस्ट के अंदर है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन के अंदर बताइएगा कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। Thank you guys, have a great day.